प्राजिस्थान पत्रिका संपात किये उनमादी वाइरस दिरांक बुद्धुवार 22 अप्रेल 2020 कुल शब्द 452 गती 80 शब्द प्रतिमिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकेंड बाद स्टार्ट महरास्ट्र में पालघर के गड़ चिंचले गाउं में मॉब लिंचिंग की घटना दो तरहे के उनमादी वाइरस के रूप में उभर कर सामने आई है विराम पहला भीड का उनमाद जिसकी कर्तूत से शर्मनाक घटना हुई और दूसरा सोशल मीडिया के जरिये फैलाए जाने वाला वह है उनमादी वाइरस जिससे इस प्रकरण को सियासी व मजहबी रंग देने की कोशिश भी होती दिख रही है विराम महराष्ट सरकार की तरफ से जो बयान दिया जा रहा है उसके अनुसार भीड ने बच्चा चोर गिरोह होने के शक में दो साधूओं समेत तीनों को पीट पीट कर हत्या कर दी विराम इस प्रकरण को लेकर सियासी घमासान इस कदर उठा है कि अखिल भारतिय अखाडा परिशद तक ने लॉकडाउन खुलने के बाद साधू संतों के महराष्ट कूच की जेतावनी दे दी है यह अवश्य है कि हर बार मॉब लिंचिंग को लेकर दुनिया भर में शोर मचा देने वाले उन पत्रकारों लेखकों राजनेताओं और फिल्म कारों की इस घटना पर चुप्पी आसचरिय जनक रही विराम इस तरह की चुप्पी सोशल मीडिया पर चाये उन आरोपों की पुष्टी करती है कि ऐसे बुद्धी जीवियों का स्वयम का नजरिया पक्ष्टपात पून रहता है विराम विपक्ष प्रदेश में कानून व्यवस्था को लेकर उत्थव ठाकरे सरकार पर सवाल उठा रहा है यह बात और है कि महराश्ट्र सरकार ने इस मामले में 110 लोगों को गिरफतार कर और दो पुलिस कर्मियों को निलंबित करते हुए जाच का ऐलान कर दिया हलांकि पुलिस पर आरोप है कि जो ततपरता आरोपियों की गिरफतारी में दिखाई वैसी यदि तीनों को बचाने में दिखाई होती तो यह दुर्भाग्य पून घटना ताली जा सकती थी विराम वन्विभाग के गश्ट कर रहे दो अधिकारी इन तीनों को भीड से बचा कर अपने दफतर ले आये थे विराम जाहिर है कि इसकी इत्तला भी पुलिस को जरूर दी गई होगी तो फिर पुलिस बिना तैयारी वहाँ क्यों गई घटना गे जो वीडियो भी बता रहे हैं कि किस प्रकार कानून के रखवाले भीड के आगे बेबस नजर आ रहे थे विराम बच्चा चोर गिरोह से जुड़े होने के शक में मॉब लिंचिंग के मामले पहले भी हुए हैं विराम इस प्रकरण में भी शेत्र के आदिवासी बच्चा चोर गिरोह के सरीय होने की अफवाह से डरे हुए थे लेकिन लोकडाउन के दौरान इतनी भीड का सडक पर आना भी सवाल खड़े करता है भीड खुद कानून का काम करने लगे इसे किसी भी सूरत में इजाजत नहीं होनी चाहिए विराम बड़ी चिंता ऐसे मामलों को सामप्रदाइक रंग देने की है जो मुख्य मंत्री उद्दव ठाकरे के बयान में भी दिखती है विराम दरसल सोशल मीडिया के इस्तिमाल ने अफवाहों को तीजी से फैलने का काम किया है ऐसे माहौल में जब समूचा देश कोरोना संक्रमन के खतरे से एक जुट होकर मुकाबला करता दिख रहा है आपसी विद्वेश नपन पे इसका भी ध्यान रखना होगा विराम उकसाने वाले संदेशों का आदान प्रदान सामाजिक समर्सता को भंग करने वाला हो सकता है विराम कैसी लगी आपको डिक्टिशन कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर करना ना भूले